वेलकम बैक तो अंदर वीडियो आज की वीडियो पर रियक्शन वह बबु मान साब के जो टीजर आया है उस पर हम रियक्शन करेंगे वीडियो इसलिए लिए मेरी आली थी के मेरे पूझा भी और फिर मेरे फास्ट बिताओ और सब कुछ मुझे देखने पड़ा था वन क्योंकि अगर मम्मी होती है तो मम्मी देख लेती है तो इस वह ऐसे बट हम जिस तरह से यह टीजर आया है बभु मान साब का तो मैंने सुचे चलो देखते हैं इसके अंदर क्या कुछ आपके साथ जागा मज़ा आता है बभु मान साब जी के गारे सुने में अभी देख लाड टीजर यह रिलीज किया है बभु मान साब जी ने और इस गारे का नाम है नीली छट तो इसको चक आउट करते है कि क्या कुछ लेकर आए मान साब जी तो विडियो श्रू करते है जैसे कि इस टीजर में हमें रियाल्टी टंच मिला है आज करके टाब में यह सब चीजे हो रही है और एक तरह से बोल सकते हैं विश्वास होना चाहिए बट एक विश्वास इतना ही हो कि आप किसी पर विश्वास करो यानि कि उससे ओवर ना हो जाओ जो हमें इस गाने के अंदर देखने को मिलेगी और बहुत ही आद मज़ा आने वाला क्योंकि जब भी मान साब जी इस तरह के कॉंसप्ट लेकर आते हैं तो भाही बात होती है क्योंकि इस पहले वह एक डूसरा ट्रैक भी लेकर आयते हैं जो कि दो अपते पहले आया था और तो अपते हैं कि वह आप उस हलएं ट्रै कर आता है तो वह एक जब देखने लाइए जो जब ट्रम्राइक को स्टות TOP她 वह ए बागर पार जब हती रहीं एक डिजर में डिक्रफे से गाने की बात करें जोगाड़्य बाहने धाने करी निकैसा ओए ढ़गा के बारे में जब आ मान साब जी की यह खासियत जो रियाल्टी होती है वह उसी चीज को अपने गाणे में लेकर आदे तो वह उनकी क्वालिटी है तो बस अभी यह गाला जो है वो कमिंग सून पर और जब इसकी फाइनल डेट निकलेगी ना भाई बहुत ही आने वाला क्योंकि मान साब जी के गाने तो होते हैं इस तरह के साथ ही साथ जो लेकर आते हैं मान साब जी वो काफी सारी लगते है तो यही बात बोला चाहूंगी क वह चीज नियो होने चाहिए तो वही चीज जो है यहां पर मान साब जी रेकर आया है तो यह तो मेरा रियक्षण और आप बते ही आपको मेरा रियक्षण कैसे लागा तो के लिए मैं मिलती हूं आपको में नेक्स वीडियो में टेल दर एंटेक केरे रहा है